प्रिंस को कोई नहीं मिलता है, क्या तो आंटी जी के ऊपर वो करेगा, क्या फिर वो manisha के ऊपर थंबनेल लगाएगा कि भाभी ने ये बोल दिया, अब वो कर दिया। मतलब भाभी वहाँ दिख रही है तो भाभी को मतलब नेगेटिव उनकी जो छवि बनाने की कोशिश की जा रही है। प्रिंस देख लो, ये बहुत गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अधूरी जानकारी सेहत के लिए हानिकारक होती है, ठीक उसी तरीके से आधी अधूरी वीडियो देखना भी हानिकारक होता है, क्योंकि आप सोचोगे अभी जो बोला है वो क्या है, तो इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा, उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि मैंने बोला क्या है। ठीक है, फिर उसके बाद प्यारा सा comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और पर हाँ, ये बात बहुत गलत है। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna। मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो रंजना को कहते हुए सुना कि आज उसका मन नहीं लग रहा था, आज उसे अपने मायके की याद आ रही थी। तो देखिए, शादी के बाद अब तक भी रंजना का पग फेरा नहीं हुआ है, जिसके चलते कि हमारे में क्या होता है, एक डेट फिक्स की जाती है, वो भी पंडित के द्वारा मतलब पूछ के करवाया जाता है किस टाइम का कितना पग फेरे का टाइम निकलता है। अब सबके अपने अपने रीति रिवाज हैं, सबका अपना अपना वो चीज़ें हैं, तो उसके आधार पर जब आंटी जी ने देखा और रंजना का इस तरीके से रोना, जब तक वो लोग थे, क्योंकि देखिए जब मायके वाले आ जाते हैं ना ससुराल में, तो बेटी को ना थोड़ा सा मन ऐसा हो जाता है कि ऐसा क्या हो गया, कैसे, मतलब वो चीज़ें फिर से याद आने लग जाती है कि मैं अपने मायके में थी, ये सब चीज़ें हैं। और अभी तो उसको आए, आपको पता है इतने टाइम हो गया है और अभी भी मायके नहीं गई है, तो उसका भी थोड़ा सा वो चीज़ें होता है। भले ही ससुराल कितना ही दिल लग जाए ससुराल में, पर मायके की याद पल पल हर एक बेटी को आती है और माँ की याद तो आती ही आती है। इस बात से तो आप अग्री करेंगे ही करेंगे। और रही बात एक बेटी की और एक माँ की, क्योंकि देखिए मायके से, क्योंकि मायके का नाम ही माँ से जुड़ा हुआ होता है। जब तक माँ होती है तब तक कहते हैं मायका होता है, है ना। तो वही सब चीज़ें हैं। और रंजना को अपने घर जाने की, अपनी फैमिली की बहुत याद आ रही है, क्योंकि देखिए पहले शादी हुई, शादी होकर रिसेप्शन हुआ, फिर उसके बाद वो अम्बाला गई, अम्बाला से फिर वो हनीमून पे गई, फिर वहाँ से यहाँ आई, फिर यहाँ से आने के बाद वो जो तीज वो दी जाती है, सॉरी मकर संक्रांति खिचड़ी जिसे दी जाती है, तो हमारे में भी देते हैं, बेटियों को दी जाती है। और पहला पहला त्यौहार है तो बढ़ चढ़कर वो चीज़ें की जाती हैं। और वहाँ से जैसे उनके भाई आए, उनकी बहन आई, तो उससे मन उसका थोड़ा सा कच्चा हो गया कि नहीं मुझे भी जाना चाहिए था या फिर कुछ ऐसे करके। तो ससुराल के जो रीति रिवाज होते हैं ना, भले ही ससुराल वाले ये कह दे कि नहीं तुम जा सकते हो जब तुम्हारा मन हो, तो अगर ऐसा था आंटी जी, ये कहने से पहले अगर उसका मन था, उसको पता था आपको कि वो रो रही है तो उसको जाना है, तो आप उसको संग में भेज देते ना। पर हर चीज़ के रीति रिवाज होते हैं, कायदे होते हैं, उसके हिसाब से काम होता है। और रंजना को याद आ रही है तो मैं कह सकती हूँ कि अब जल्द ही रंजना पग फेरे करने अपने मायके जाएगी, क्योंकि आंटी जी का इतना भी पत्थर दिल नहीं है कि मतलब बहू के आंसू ना दिखें। हालांकि बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जाता है, अब तो आंटी जी को छोड़कर manisha के पीछे पड़ गए हैं प्रिंस जी, जिनको प्रिंस को ये चीज़ें लग रही है कि भैया भाभी मेरी साली को देखकर बोली आज चुप नहीं रहेगी, मतलब कुछ भी, मतलब ऐसे ऐसे टाइटल प्रिंस डालते हैं ना, ओ my God. और प्रिंस को देख देख के ये चीज़ें हमें भी समझ में आती है कि भैया सारा खेल टाइटल का ही है, अंदर चाहे उसमें कुछ भी हो। ये चीज़ें तो हमारे माइंड में भी बैठ गई है। मैं भी सोच रही हूँ कि मैं एक ब्लॉग चैनल बना लूँ और इनके नक्शे कदम पे चल के उस चीज़ को करूँ, पर वही चीज़ है फिर जैसे उन लोगों को मिल रहा है सुनने के लिए वो मुझे भी मिलेगा, है ना। पर एक चीज़ है, बेशक सुनने के लिए मिलता है, पर जो इंसान बेशरम हो जाता है ना, चिकना घड़ा जिसे बोलते हैं, चिकना घड़ा होता है, उसके ऊपर कितना ही पानी डालो, कितना ही उसको कुछ भी बोलो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे हिसाब से ना हर यूट्यूबर ऐसा बन चुका है, क्योंकि उनको कमेंट्स, अगर वो कमेंट पे ध्यान देंगे तो भैया उनको फिर वो चीज़ें वो यूट्यूब पे कैसे टिक पाएंगे। अरे फलाने ने मुझे ऐसे बोल दिया, उसकी हिम्मत कैसे हो गई ये बात बोलने की, उसने ऐसे कैसे बोल दिया, और मैं तो ऐसा हूँ ही नहीं, सामने वाले को कैसे लग रहा है। तो मतलब ये कमेंट की जो आ, वो है ना, जो कमेंट दे रखे हैं यूट्यूब ने, जो कमेंट दे रखे हैं यूट्यूब ने, क्या हर एक फील्ड में आजकल कमेंट वाला है, हर एक ऐप में कमेंट का ऑप्शन आता है कि भैया कमेंट आप अपनी बात किस तरीके से जाहिर करते हैं। हम तो भैया बेशरम लोग हैं, हम तो वीडियो बनाकर अपनी बात को जाहिर कर देते हैं, और कुछ लोग वीडियो नहीं बनाते हैं, वो कमेंट सेक्शन में जाकर अपने दिल की सारी भड़ास निकाल देते हैं। पर मैं इतना कहूंगी, जिसको भी आपको जैसा भी लग रहा है, क्योंकि आप वीडियो देख के जो आप उस वीडियो को देख के समझ पा रहे हैं वही तो आप लिख के आएंगे। ऐसा तो नहीं है कि आप चौथी वीडियो आपने देखी है और पाँच दसवीं वीडियो की आप बात उसमें करके आ रहे हैं, ऐसा तो नहीं होगा ना। जिस वीडियो को आप देख रहे हो, जो जिस टाइम पे आपके माइंड में वो थॉट चल रहे हैं ना, आप उसी टाइम लिख देते हो। तो कल मुझे कमेंट आया था, मैं उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेती हूँ, क्योंकि कमेंट बड़ा इज्जत दे रहा था मुझे, तो मैंने कहा चलो भैया उसके ऊपर बात ही कर लेते हैं। क्या तुम सच में पागल हो? आपको अभी तक पता ही नहीं था कि मैं पागल हूँ। मैं तो सच में पागल हूँ, और मैं तो वैसे भी पागल खाने से भाग कर आई हूँ, तो आप अपने आप को बचा के रखिएगा मैडम, कहीं मैं आप ना मेरी संगत में रह के पागल हो जाओ। और ऐसे पागल होना मुझे बहुत स्वीकार है, ऐसा पागल होना मुझे बहुत स्वीकार है कि मैं अपने कैमरे पे लेके अपने दिल की बात कह लेती हूँ, आपकी तरह घुट घुट के नहीं रोती हूँ। बहुत घुट लिए, बहुत वो चीज़ें कर ली, अरे बोलना है बोलो, बिंदास तरीके से बोलो, पर शब्दों की मर्यादा को समझ के आपको बात करनी चाहिए। आपको जो लगता है आप लिख रहे हो, आप बोल रहे हो ना, मैं उसके ऊपर रिप्लाई देती हूँ, पर बात करती हूँ भाई, बात करने का तो मेरा हक है, बात तो मैं करूंगी करूंगी, क्योंकि जो कमेंट मुझे लगेगा कि भैया वो उसने उस तरीके से किया है तो मैं उस पर बात तो करूंगी करूंगी, बिना बात करे तो कैसे रह सकते हैं, है ना। और दिन भर का तो कोई वीडियो नहीं आ पा रहा है। और सचिन को अब मनीषा मिस कर रही है, सच में मिस कर रही है, क्योंकि जो पार्टी पार्टी था बहुत लोगों ने उसमें controversy करने की पूरी पूरी कोशिश की है। और आप जानते हैं कि कुछ लोगों को लेके बहुत लोग अपने ही मन में धारणा बना रहे हैं, ये चीज़ें कुछ बनाते हैं और कुछ लोग ना ये कंटेंट के लिए उस चीज़ को दिखाते हैं। मैं आपको सच बताऊं, कंटेंट के लिए ये लोग दिखाते हैं और उस चीज़ को आप समझ नहीं पाते हैं, आप उसको रिलेशन में कन्वर्ट कर देते हैं। एक प्योर नीट एंड क्लीन रिश्ता जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है वो आपको समझ में नहीं आता, बट आपको वो समझ में आता है जो आपको दिख रहा होता है। तो भाई क्या कर सकते हैं, अब जो दिख रहा है अगर आपको नहीं पसंद आ रहा तो मनीषा ने बोला था कुछ टाइम के लिए आप वीडियो देखना बंद कर दीजिए, क्योंकि आप ऐसी बातें करके ना किसी को कुछ नहीं कर रहे हैं, अपनी मानसिकता को दिखा रहे हैं, मैं इतना जानती हूँ। आप किसी के ऊपर भी कुछ भी सोचकर ऐसे ऐसे comment कर देना, और ये तो अच्छा है कि मैंने देखा है कि सचिन ने, जब मैंने एक दो comment ऐसे पढ़े थे उसके कुछ देर बाद ही मैंने जब उनको देखा तो वहाँ पे सचिन ने उन कमेंट्स को डिलीट कर दिया था, क्योंकि हम, मैं नहीं, मेरे साथ साथ बहुत सारे लोग ये चीज़ें सोचते हैं। आप आदमियों के लिए बोल सकते हैं, पर एक औरत के चरित्र के ऊपर जब बात आती है ना, तो वो सबसे घटिया नीच इंसान होगा, जो जिसकी सोच ही नीच होगी ना, वो इस तरीके की बात करके आएगा। ठीक है, एक तो लोगों ने जो चीज़ें रख रखी हैं, जो आपको दिख रहा है, जो आपको दिख रहा है वो आपको ऐसा लग रहा है कि इसने इस तरीके से बोला गया है और ये बात तो इसको बोलनी नहीं थी, और ये बात जो हमें दिखा रहा है इसमें कुछ ज़रूर गड़बड़ है, घोटाला है। अरे भैया, सारा खेल कंटेंट का है, बाकी किसी का कोई कुछ भी नहीं है। देखो मेरे कुकर ने भी सीटी बजा दी, मुझे भी खाने की तैयारी करनी है, तो बेचारा अब शांत हो जाए तो मैं कुछ बोलूँ आगे, पर चलो वो तो शांत नहीं होगा, मुझे अपनी बात को रखना पड़ेगा, हो तो गया शांत। तो आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि ये सब कंटेंट के लिए जो भी चीज़ें हैं या फिर रियलिटी है? मैं अपने दिल की बताऊं और जितना मैं यूट्यूब को समझ पा रही हूँ, ये सिर्फ कंटेंट के लिए है। क्योंकि सचिन ने एक बात कही थी, जितना इंसान रोएगा ना उतना कंटेंट बरसेगा। शायद इसी वजह से ना एक मोहतरमा है जो दिन रात रोती रहती हैं अपने वीडियो में, मतलब उनका तो कंटेंट, मतलब टीवी सीरियल वाले अगर उसको ले लेना तो भैया वो तो मौज ही मौज कर देगी उनकी। बिना ग्लिसरीन के जो रोती है ना भाई, कसम से उसको तो इस चीज़ के लिए ना अवार्ड मिलना चाहिए। विदाउट ग्लिसरीन अगर वो आंसू आ रहे हैं उसके, पता नहीं कितना दर्द उसके दिल में भरा पड़ा है कि हम क्या ही बोले उसके लिए, तो भर भर के उसके आंसू। और ना एक बात मैं आपको बताऊं, जब भी कभी ऐसा मोमेंट आता है ना, मैं, मेरे को तो सच बताऊं, मैं तो कैमरे के आगे नहीं रो सकती हूँ, मेरे को रत्ती भर भी आंसू नहीं आएंगे कैमरे के आगे। हाँ, जैसे ही कैमरा मैंने हटाया और फिर तो अगर कोई बात मेरे दिल पे लगी है तो फिर तो हर किसी के साथ होता है। बहुत लोग कैमरे के आगे रो लेते हैं, नहीं रोया जाता, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मेरा परमात्मा कहता है कि तुझे दिखावा करने की ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से फेक कंटेंट तुझे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि जब भी मैंने कभी कोशिश की है ना, तो कभी रेयर ही हुआ होगा, कभी रेयर ही ऐसा हुआ होगा, बट मुझे नहीं लगता कि मैंने इस तरीके से कभी कैमरे पे डाला होगा। या तो कभी मैंने प्याज वगैरह कट की होगी तो मेरे को कुछ गाना सॉन्ग याद आ गया होगा तो उसमें मैंने चेप दिया होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। और आपको क्या लगता है रंजना को मायके जाना चाहिए या नहीं, comment में ज़रूर बताइएगा। मेरे हिसाब से तो भैया उसका पगफेरा आप कर देना चाहिए, और शायद से शायद अब जल्दी ही आंटी उसका पगफेरा कर दे, क्योंकि एक बार अपने मायके जाएगी, रहकर आएगी, तो कहते हैं ना एक तरफ रोटी भी, एक तरफ अगर रोटी को रखेंगे तो वो भी जल जाती है तवे पे, उसको पलटना पड़ता है। सेम हर एक बेटी का वही चीज़ है कि मायके और ससुराल बेटी को आने जाना करते देना करते रहना चाहिए, जिससे कि दोनों के बीच में प्रेम बना रहे और बेटी का पैर भी आना जाने वाला होता रहे, जिससे कि वो खुश रहेगी रहेगी। और बेटी अगर सस, अगर बेटी अपने ससुराल से मायके आती है, ससुराल से मायके आती है तो मायके वालों को इतनी खुशी होती है ना। पर जो अभी चीज़ें देख रही हूँ तो वो सब चीज़ें ना थोड़ा सा ऐसा लगता है बहुत दिल पत्थर का होना चाहिए इस चीज़ के लिए। क्योंकि जब मेरी शादी हुई थी ना, जहाँ तक मुझे तो प्रॉपर याद नहीं है, मैं कभी आप लोगों को अपनी स्टोरी सुनाऊंगी, मुझे तो मेरी शादी भी याद नहीं है, बस इतना आपको बता सकती हूँ मैं। तो उस दौर से निकली हूँ मैं, और जब मैंने इसको संभाला है ना कैमरे को, तो शायद अब इन चीज़ों को समझ पा रही हूँ, देख पा रही हूँ कि सब चीज़ें अच्छी हो जाती हैं, टाइम के रहते सब चीज़ें सही हो जाती हैं और लंबे टाइम के लिए भी कोई चीज़ें नहीं टिकती हैं। जैसे सुबह के बाद रात होती है तो वैसे ही हमारे जीवन में परिवर्तन आता जाता रहता है। बस हम एक चीज़ को पकड़ के ना बैठें तो सब चीज़ें ठीक है। तो आपको क्या लगता है comment में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ अपनी मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और भैया पागल तो मैं हूँ, आप कुछ भी कह लीजिए, आपके कहने से मैं समझदार हो जाऊँ तो भी आप कह सकते हैं, तो बाकी आपकी अपनी राय है, है ना। और आप कोई कुछ, आपको क्या लगता है comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। दुआ में मुझे याद कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।